ये है भैया Hyundai की Staria, और ये Hyundai Kia जो ग्रुप है उसमें Kia की जो Carnival आती है उसकी राइवल है Hyundai Staria। और बहुत ही ज़्यादा मॉडर्न जो है ये गाड़ी कई एंगल से लगती है। इसका ये प्रीमियम वर्जन है और अभी एक नॉर्मल वर्जन जो है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे जो है ये DRL आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे आपके पास में इंडिकेटर्स है, नीचे के नीचे सारी जो देख पा रहे हैं आइस क्यूब वाली आपके पास में लैंप्स जो है वो नज़र आ रही है आपको। आप थोड़ा सा क्लियर नज़र नहीं आ रहा होगा, बट आप यहाँ यकीन मान लीजिए आइस क्यूब वाले लैंप्स यहाँ पे है। उसके बाद में फ्रंट पार्किंग सेंसर्स है। वैसे इतनी बड़ी गाड़ी है इसमें पार्किंग सेंसर की ज़रूरत है, बट फिर भी इसकी विजिबिलिटी अच्छी है। ये एडास जो है वो लगा हुआ है। ग्रिल जो है बहुत ही बड़ी है और बहुत ही क्यूट लुकिंग से ग्रिल यहाँ पे आपके पास में। और ऊपर जो है वो वहाँ पे देख पा रहे हैं कैमरा लगा हुआ है गाड़ी में। तो कई एडास फंक्शन है, सब चीज़ों की बात करते हैं। अभी अंदर जाके जो है और बेहतर तरीके से देखते हैं। ये पूरी गाड़ी जो है Carnival को राइवल करती है और वही ट्रांसमिशन जो है वो भी, इंजन वगैरह जो है वो भी वही है। ये यहाँ पर आपके पास में लगा हुआ है बड़ा सा एक 18 इंचज़ का व्हील, I believe 18 का है, यस 18 का है। 235 55 R18 ये साइज़ जो है यहाँ पे टायर की दी गई है। और बहुत ही सुंदर जो है देखते हैं ऑलमोस्ट सारे एलिमेंट्स गाड़ी के जो है वो एक दूसरे से सिंक लगते हैं। ऐसा नहीं लगता कि टायर कुछ अलग कह रहे हैं या ग्रिल्स कुछ अलग कह रही है। काफ़ी जो है वो सही जो है यहाँ पे हो रही है। हालांकि कुछ ज़्यादा ही मॉडर्न कई जगहों से लगती है, जो कि कई लोगों के लिए अच्छी चीज़ नहीं होगी देखने के हिसाब से। अंदर जंप करते हैं और देखते हैं अंदर क्या चीज़ें हैं। बहुत ही बड़ा दरवाज़ा, भारी दरवाज़ा है और विंडो देखो कितना बड़ा है इसका। यहाँ पे आपके पास में मटेरियल जो है हार्ड प्लास्टिक जो है वो इस्तेमाल किया गया है हर जगह। ये विंडो के कंट्रोल है आपके पास में। ये थोड़े से कॉइन वाइन ऐसी कोई चीज़ रखनी है ग्रैब करके खींचने का, यहाँ पे भी स्पेस है। ये बढ़िया ब्रश एल्यूमिनियम फिनिश वाली चीज़ें जो है यहाँ पे इस्तेमाल की गई है। नीचे की तरफ थोड़ा और स्पेस, फिर नीचे की तरफ थोड़ा और स्पेस बॉटल वगैरह के लिए। बॉस का सिस्टम जो है म्यूजिक सिस्टम यहाँ पे यूज़ किया गया है। आपके पास में स्टेप वाला सिस्टम है क्लाइंब करने के लिए। हाउएवर आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कुछ और चीज़ें जैक वगैरह एक्सेस करनी है तो उसका स्पेस यहाँ नीचे दिया गया है, तो आपको उसके लिए जो है कहीं और पीछे पीछे नहीं जाना है, यहीं पे जो है जैक का स्पेस दिया गया है। अंदर मैं क्लाइंब करता हूँ और अंदर भी बहुत सारी चीज़ें हैं दिखाने के हिसाब से। इधर आपके पास में ये बॉटल होल्डर है, ये वो इंफोटेनमेंट स्क्रीन है जो हमने ऑलरेडी देखी है Hyundai की कुछ गाड़ियों के साथ, अल्कज़ार के साथ में, क्रेटा के साथ में। यहाँ पे थोड़ा सा और स्पेस है, कुछ चीज़ें अगर आपको रखनी हो, AC vent इधर है, traction control, stability control off वगैरह करना हो, इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक इंगेज करना हो तो उसके लिए ये अभी डमी बटन है। बाकी सारे के सारे ये जो आप देख पा रहे हैं फ्यूज़ बॉक्स, OBD वगैरह जो है वो एक्सेस करना है। फ्यूज़ नहीं है, सिर्फ OBD जो है वो यहाँ से एक्सेस होता है। नीचे की तरफ आपके पास में ये बोनेट अगर आपको खोलना हो, 2.2 लीटर का इंजन जो है वो अंदर देखने मिलेगा, डीजल वाला। अगर आप बोनेट खोलेंगे तो मैं अंदर बैठता हूँ। और ये क्रोम फिनिश वाला जो है ये शायद नहीं आता है इंडिया में, क्रेटा वगैरह में। ये अच्छा लग रहा है एक्चुअली। और यहाँ पे जो है एडास फंक्शन जो है उससे जुड़ी हुई चीज़ें दी हुई है कि आपको ड्राइवर असिस्ट में क्या क्या फंक्शन चाहिए वो आप क्विकली यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। दरवाज़ा मैं एक बार ही बंद कर लेता हूँ ताकि साउंड जो है वो <laughs> थोड़ी सी मेरी बेहतर हो जाए। बट साउंड मेरी बेहतर होना हो, इलेक्ट्रिक सीट है, मैं ये एडजस्टमेंट यहाँ पे कर रहा हूँ, साउंड बेहतर होना हो, लेकिन इसमें स्पेस और विजिबिलिटी देखो आप, मतलब भर भर के विजिबिलिटी और स्पेस है। और ऊपर भी बहुत ही बढ़िया मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है। अभी मैं जब दूसरे वाले जंप करूँगा तो वहाँ पे मटेरियल जो है थोड़े से हल्के हैं। इधर आपके पास में स्क्रीन दी गई है, ये एसी के कंट्रोल है, एसी के बहुत सारे शॉर्टकट्स जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। ड्राइव मोड आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। ये आपको जो है ये I think किसी और गाड़ी में भी हमने देखे हैं, बटन से जो है चेंज होने वाला है। I don't know मैंने किस गाड़ी में आपको दिखाया, किसी तो गाड़ी में मैंने आपको दिखाया है, Hyundai की गाड़ी में R&D कोना में दिखाया है आपको PRND, इस तरीके से आप जो है कर सकते हैं। यहाँ पे और स्पेस है, वायरलेस चार्जर जो है वो दिया हुआ है अंदर तक, और उसके बाद में इधर जो है आपको वायरलेस चार्जर का स्टेटस है कि वो चार्ज हो रहा है और हो रहा है। नीचे जो है यहाँ कुछ नहीं है, because इसको पीछे कैसे करेंगे, ये ना पीछे होके ऐसे ऊपर जाती है। I think ये इधर से होती होगी, हाँ ये पीछे चली गई और ये ऊपर होके ये सीट बन जाती है। जी हाँ, ये फ्रंट में भी तीन लोग जो है इसमें बैठ पाते हैं। अगर फ्रंट में तीन लोगों को नहीं बैठना है तो यहाँ पे आपके पास में कप होल्डर है, थोड़ा स्पेस है, थोड़ा स्पेस यहाँ है, और ये आगे पीछे जैसे हो जाती है, अभी मैंने आपको दिखाया वो भी होती है। आपका स्टीयरिंग जो है वो एडजस्टेबल है, टेलीस्कोपिक वे में नहीं, सिर्फ रीच जो है मतलब ऊपर नीचे के हिसाब से एडजस्टमेंट उसका है। और यहाँ पे एक बड़ा सा ब्लॉक एड ज़रूर बन रहा है ए पिलर का, बट वो इतना दूर है कि प्रॉब्ली आपको ऐसे नेगोशिएट करने में प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत बड़ा ORVM जो है यहाँ पर देखने को मिलता है और बहुत बड़ा सनवाइज़र आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। प्लस ये जो सनवाइज़र है ये यहाँ पे आता है और एक्सटेंड जो है वो भी होता है। हालांकि इसके एक्सटेंड होने की जरूरत नहीं, ऑलरेडी इतना बड़ा है, बट ये फिर भी जो है एक्सटेंड यहाँ पे होता है। इसकी क्वालिटी जो है वो भी काफ़ी अच्छी है। लाइट आपको यहाँ पे भी देखने को मिलती है, वैनिटी लाइट और मिरर दोनों के दोनों ऑब्वियसली उसमें भी आपको देखने को मिलेंगे ही। इधर आपके पास में सनरूफ के कंट्रोल है, बहुत सारे मल्टीपल सनरूफ के कंट्रोल है, आगे के पीछे के दोनों दरवाजे जो है उसका कंट्रोल है। यहाँ पे इलेक्ट्रिक टेल गेट जो है उसका कंट्रोल है। तो बहुत सारे कंट्रोल जो है वो यहाँ पे आपके पास में देखने को मिल ही रही है। LED lights है, काफ़ी ब्राइट लाइट्स है, इलेक्ट्रोक्रॉमिक ORVM है। उसके बाद में प्राइस भी मैं अभी आपको बताऊँगा इसकी। और उसके बाद में यहाँ पे आप देखेंगे तो छोटा सा ग्लव बॉक्स है, इतना सा ग्लव बॉक्स, लेकिन वो एयर कूल्ड टाइप लग रहा है वहाँ पे, पता नहीं क्या एयर कूल्ड है, बस इतना सा ग्लव बॉक्स क्यों है। मतलब ठीक है डीप है बट थोड़ा छोटा है ये ग्लव बॉक्स, लेकिन अगर आपको वो छोटा लग रहा है तो यहाँ पे एक और स्पेस आपके पास में दिया गया है। तो स्पेसेस जो है वो दुनिया भर के आपके पास में यहाँ पे है। उसके बाद में मैं जाके आपको पीछे की तरफ बताता हूँ। ओह सॉरी, आगे भी दो तीन चीज़ें और हैं जो कि मैं बताना भूल गया। इधर देखो आपके पास में यहाँ पे नीचे USB है दोनों, और ये 12 वोल्ट का सॉकेट है। नीचे और ज़्यादा स्पेस आप वहाँ पे देख पा रहे हो। और फ्लोर जो है वो ऐसे फ्लैट सा है, तो आपको मतलब इधर उधर इधर उधर वॉक करने में जो है कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद मैं पीछे चलता हूँ। ओहो, इससे नीचे उतरना भी अपने आप में एक टास्क सा है। ये सीट मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ, थोड़ा सा आगे, थोड़ा मैंने पीछे कर ली थी। और अब अगर हम पीछे जाके देखेंगे तो इसमें आपके पास में ये सिंपली आपको प्रेस करना है और इलेक्ट्रिक डोर है जो कि पीछे की तरफ से जो है मूव कर जाएगा। अभी इलेक्ट्रिक डोर जो है यहाँ पे आपके पास में 3 सीट्स आप ये देख पा रहे हैं, और ये तीनों सीट्स जो है ऑब्वियसली ये भी आगे पीछे होती है। This is the premium version, तो इसमें भी मतलब 9 सीटर और 7 सीटर और 9 सीटर और 11 सीटर वाला ऑप्शन आपके पास में अवेलेबल है। ये सीट एडजस्टमेंट करने से पहले मैं बैठ के एक्चुअली काफ़ी ऊंचे बैठते हो आप। मैगजीन होल्डर है, फ़ोन आपका यहाँ पे चला जाएगा, कोट अगर यहाँ कुछ हैंग करना है तो वो यहाँ आ जाएगा। आपको AC control चाहिए तो आपके पास यहाँ पे क्या मटेरियल यूज़ किया गया, AC control चाहिए तो आप यहाँ से कर सकते हैं। AC जो है उसका ब्लोअर यहाँ पे आपके पास में है। और दरवाज़ा आपको स्लाइड करना है तो ये आप दबाइए, दरवाज़ा जो है आपके बंद हो जाएगा। ग्रैब करने के लिए आपके पास फिर भी यहाँ पे एक ऑप्शन है। उसके बाद में अंदर जो है ये USB, दो USB लगाने के ऑप्शन आपके पास में यहाँ पे है। सेम चीज़ें जो है आपको इधर भी देखने को मिलती है, मैगजीन्स वगैरह। ये जो आप देख पा रहे हैं इसको आप I don't know ये क्या है, बट I believe ये सीट जो है उसको स्लाइड करने के लिए होना चाहिए, बट ये पता नहीं क्यों यहाँ से मतलब इसका कुछ या तो कोई लीवर या ऐसी कोई चीज़ है जो कि इसमें लगी हुई नहीं है अभी, I think इधर तो जो है नहीं दिया गया। एनीवे उसके बाद में अगर आप देखें तो यहाँ पे बोस का सिस्टम दिया गया है और वो जो देख पा रहे हैं, जो कि इधर से दिखाता हूँ मैं आपको, ये डोर बहुत ही प्रीमियम फिनिश जो है वो इसको मतलब बेसिकली आप पीछे खींचेंगे दरवाज़ा पीछे चला जाएगा, लॉक अनलॉक जो है वो भी यहीं से होता है। बहुत ही प्रीमियम फिनिश वाली चीज़ यहाँ पे ये। नीचे बॉटल होल्डर है आपके पास में, और ज़्यादा स्पेस जो है वो भी वहाँ पर दिया गया है। और ये विंडोज़ जो है ये स्लाइड आपके पास में यहाँ पे हो जाती है और ये आपको हाथ से करनी पड़ती है, इलेक्ट्रिक नहीं है। बट हाँ ये वापस बहुत ही वो जो कहते हैं ना वो अलग अलग मल्टीपल जगहों पे रुकती भी है, वेरी नाइस। आपके पास में बहुत ही बढ़िया से एकदम स्टिक हो जाती है और एकदम थर्ड जो है उसमें आता है। यहाँ पे आपके पास में ये है बॉटल होल्डर या फिर आप आर्मरेस्ट कह लो, दोनों तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हो। अदरवाइज तीन लोग डेफिनेटली बैठ सकते हैं और तीनों लोगों के लिए प्रॉपर 3 पॉइंटर सीट बेल्ट जो है वो भी दिया गया है। ऊपर लाइट्स है, लाइट बहुत ब्राइट है, उसमें भी कोई इशू नहीं है। बहुत बड़ी सनरूफ है, सनरूफ के कंट्रोल एक्चुअली यहाँ पे नहीं दिए गए हैं, वो सिर्फ ड्राइवर के पास में ही दिए गए हैं। यहाँ पे कोई सनरूफ का कंट्रोल मुझे दिख नहीं रहा है। अब मैं चलता हूँ पीछे। एक्चुअली ये वाली जो सीट्स है इसको भी आप आगे पीछे स्लाइड कर सकते हो। ये देखो, अब इसको भी सबसे आगे इस पोजीशन पे जो कि ऑलमोस्ट अंदर घुस गई, और सबसे पीछे, ओहो सबसे पीछे बहुत ही पीछे इसको स्लाइड कर सकते हो। मैं इसको फिलहाल के लिए वापस नॉर्मल पोजीशन पे ले आता हूँ जिस पे मैं कंफर्टेबल फील कर रहा हूँ। और हम पीछे जाके देखते हैं पीछे कैसा फील हो रहा है। मतलब पीछे जो है अगर कोई यहाँ पे इस साइज़ का बैठा है तो क्या वो पीछे मूव कर सकता है या नहीं कर सकता। पीछे जाने के लिए आपको बेसिकली एक आर्मरेस्ट जो है वो भी यहाँ पे है, मैं बताना आपको भूल गया। बट टू गो बैक आपको ये पुल करके मतलब आप इसको आगे भी ले जा सकते हो, इस सीट को ऊपर भी उठा सकते हो। बट अभी जो है मैं आपको ऐसे जाके बताता हूँ, there are few more seats. ये दो सीट्स यहाँ पे है, ये आपके पास में इतना स्पेस यहाँ पे छोड़ देती है। यहाँ पे अमेनिटीज़ की बात की जाए तो आपके पास में USB charging slot है, ऊपर की तरफ AC vent है, इधर भी चार्जिंग स्लॉट जो है वो आपको दिया गया है, नीचे की तरफ एयरबैग जो है वो भी यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, एयरबैग है यहाँ पे। और कोई ऐसे अमेनिटी नहीं है। आपके पास में आर्मरेस्ट है ऑब्वियसली, और पीछे की तरफ आपके पास दो और सीट्स है जो कि इतनी हैवी है कि मुझे लगता नहीं उठा के ऊपर कर पाऊंगा। एक्चुअली ये सीट आगे करनी पड़ेगी मुझे उनको ऊपर करने के लिए। ओके, सीट मुझे आगे करनी पड़ी। बेंच है एक जो कि तीन जनों के लिए है, और यहाँ आप देख पा रहे हो एम्बियंट लाइटिंग और कप होल्डर जो है वो भी दिए गए हैं। मैं पीछे चलता हूँ और इस बेंच पे I don't think कुछ खास हो पाएगा बैठ के, but I will still try. और उसको मैं ऑल the way पीछे रिक्लाइन कर देता हूँ। ये इतनी पीछे चली जाती है। एक्चुअली बैठ तो सकते हैं लेकिन ये टच वच हो रहा है यहाँ पे, तो दो एडल्ट बैठ सकते हैं बट तीन बच्चे जो हैं वो हैप्पीली बैठ सकते हैं, उनको कोई इशू नहीं होगा। और उनके लिए क्या दिया गया है, एक चार्जिंग स्लॉट जो है वो यहाँ दिया गया है। और ये विंडोज़ जो है ये कुछ इस तरीके से बाहर जो है खुल जाती है थोड़ी सी वेंटिलेशन वगैरह के लिए, और सनशेड जो है वो दिया गया है। और भैया थोड़ा सा कप होल्डर और इधर जो है एक चार्जिंग स्लॉट जो है 5 वोल्ट वाला वो भी दिया गया है। तो ये कुछ चीज़ें जो है यहाँ पे दी गई है और काफ़ी स्पेस है। बूट आपको देखना हो तो वो मैं दिखा देता हूँ।
एक्चुअली इसका रियर भी बहुत सुंदर लगता है। अगर आप देखेंगे रियर तो जो लाइटिंग जिस हिसाब की दी गई है, हर एक चीज़ जो है वो काफ़ी सुंदर जो है यहाँ से महसूस होती है। 2.2 D यहाँ पे लिखा हुआ है, तो डीजल जो है 2.2 है। नीचे की तरफ आपको जो है थोड़े से और ये सब आप देख पा रहे हो अपने क्या बोलते हैं इनको, पार्किंग सेंसर जो है, हर बार रिक्वेस्ट सेंसर पता नहीं मेरे मुझसे क्यों निकलता है, पार्किंग सेंसर्स यहाँ पे देखते थे। अब अगर आपको मैं इसकी जगह इस पर लेके आऊँ जो कि एक्चुअल में हमारा नॉन प्रीमियम वर्जन है, तो उसमें कुछ कुछ चीज़ें, कुछ फिनिशिंग जो है वो आपको उसका फ़र्क दिखेगा। बाकी ऐसा कोई बड़ा चेंज जो है उसके अलावा नहीं है। अंदर की तरफ मैं चलता हूँ और फिनिशिंग जो है उसका फ़र्क दिखेगा, जैसे कि ऊपर जो है रूफ लाइनर है वो थोड़ा सा कम प्रीमियम यहाँ पे फील हो रहा है। कुछ कुछ फीचर्स का डिफरेंस है, यहाँ पे तो कोई बड़ा फीचर्स का डिफरेंस नहीं है, बट कुछ कुछ फीचर्स जो है जैसे एडास वेडास वाले फीचर्स है वो इसमें कम है, तो उनका डिफरेंसेस है। और यहाँ पे पीछे की तरफ जब मैं आऊँगा तो सीट्स जो है, एक्चुअली सीट्स की क्वालिटी तो सिमिलर सी फील हो रही है, स्पेस भी जो है सिमिलर सा फील है, बट हाँ सनरूफ जो है वो इसमें नहीं आ गई और पीछे दोनों जगह, तो उसका थोड़ा सा डिफरेंस और ज़्यादा फील हो रहा है। और ऐसा कुछ भी एविडेंट जो है बड़ा फीचर डिफरेंसेस नहीं है। इंजन जो है वो सेम है, 2.2 लीटर डीजल, उसमें भी कोई इशू नहीं है। बंद मैं कर देता हूँ और बूट आपको दिखाऊंगा मैं खोल के। बूट जो है बहुत ही ऊँचा खुलेगा, देखना आप, इसका बहुत ही बड़ा फ्लैप खुलता है बूट का, एकदम से ये बूट खुलता है और कोई स्पेस बूट में नहीं रह जाता है। बट हाँ आप चाहें तो इसको यहीं से जो है पीछे खींच सकते हैं, आप चाहें तो यहीं से पूरी की पूरी बेंच को नीचे नीचे गिरा सकते हैं। ये पूरी बेंच नीचे गिर जाती है। अभी तो वो आगे जो है सीट्स प्रॉब्ली होनी रखी थी, नीचे गिर जाए, उसके बाद में आप जो है सामान यहाँ पे लोड कर सकते हैं। ये चीज़ें अच्छा है, ये इलेक्ट्रिक है, वरना बच्चा इस पर जो है लटक जाए तो वापस नीचे ना खींच पाए, इतना ज़्यादा वो है। चलो मैं इसको बंद जो है यहाँ पे कर देता हूँ। तो ये है भैया Hyundai Staria। क्या लगता है Carnival के लिए एक जो कहते हैं ना कि वो आना चाहिए क्या इंडिया में भी राइवल? <laughs> अगर आपको लगता है राइवल आना चाहिए कमेंट करिए, लगता नहीं आना चाहिए तो भी कमेंट तो करना पड़ेगा भैया। ये डीजल है यहाँ पे, हालांकि ये BS6 compliant नहीं है अभी, बट इंडिया में उसको BS6 compliant किया जा चुका है, तो जब आएगी तो BS6 compliant करना कोई बड़ी बात जो है वो होगी नहीं Hyundai के लिए। बाकी इसमें 360 डिग्री कैमरा आता है, तो आप ये देख पा रहे हो इसमें 360 डिग्री कैमरा का ये फ्रंट में यहाँ पे कैमरा लगा हुआ है। और थोड़ी सी ग्रिल का भी फ़र्क है, प्रीमियम वाली ग्रिल थोड़ी सी बेटर लग रही थी, और ऑब्वियसली टायर जो है व्हील्स जो है वो भी बेटर लग रहे थे प्रीमियम वाली के, इस वाली के थोड़े से डाउन लग रहे हैं, हालांकि है 18 इंचेस ये भी। और डिस्क बहुत बड़ा है इसका, ऑब्वियसली गाड़ी का वजन भी बहुत ज़्यादा है तो डिस्क जो है वो बड़ा होना बनता भी है। चलो भैया कितने की है? 2 लाख नहीं सॉरी 20 लाख थाई बाट की, यानी कि लगभग 40-45 लाख के आसपास की जो है ये 45 लाख प्लस की एक्चुअली गाड़ी जो है ये है। अब बनती कहाँ है उस पर डिपेंड करता है कि इंडिया में कितने की होती है, सस्ती होती है, महंगी होती है, क्या होता है। 177 HP के पार और 431 न्यूटन मीटर का टॉर्क है, ये सब चीज़ें हैं। और एक्चुअली मैं एक और चीज़ दिखाता हूँ मैं आपको, कोई ना मैं जो आपको दिखाना चाह रहा था वो इन गाड़ी में है नहीं। बाकी फ़िलहाल दोस्तों इतना ही इस वीडियो में, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई, लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। अगले वीडियो दोस्तों हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद।